मैंने ये कहा कि आपको आपको लगता है कि सीबीआई पॉलिटिकल मास्टर्स के इशारे पर नाच रही, मैं मानूं ये?
करनी चाहिए जांच। नाच रही है सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स उनकी फ्रंटल बन चुकी है।
हाँ, फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस है,
इस कैंपेन के स्टार प्रचारक अकेले मोदी जी नहीं है, ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स है, क्योंकि होता दिख रहा है, देश देख रहा है, आप नहीं देख रही हैं।
ठीक है, और ये विपक्ष कह रहा है, होता दिख रहा है। हाँ, मैं भी देख रही हूं, आप भी देख रही हैं, मैंने मानी आपकी बात।
हाँ,
उसी सीबीआई को आप, हाँ, हम्म, हम्म, लेकिन कोर्ट कह रहा है ना सुप्रिया जी, कोर्ट ने कहा कि गिरफ्तारी अवैध नहीं है, इलीगल नहीं है।
दो दो मुख्यमंत्रियों को देश में आपने जेल में डाल दिया। बहुत अच्छी बात, इसी कोर्ट ने संजय सिंह को करीब छह सात महीने जेल में रखा और अंततोगत्वा जिस दिन बेल का दिन आया तो उन्होंने कहा हम दो बजे सुनवाई करेंगे। ईडी ने कहा कि नहीं नहीं, इसको मामले को एडजर्न कर दीजिए। उन्होंने कहा नथिंग डूइंग, अगर आपके पास साक्ष्य है तो आप लाइए, नहीं तो हम दो बजे फैसला सुनाएंगे। ईडी ने आके वापस दो बजे क्या कहा, हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है इनको रखने का, हम कोई भी साक्ष्य नहीं जुटा पाए हैं। ये सिर्फ संजय सिंह की बात नहीं है, ये इक्कीस साल की लड़की, इनमें से बहुत सारे बच्चे इक्कीस साल के होंगे।
ठीक है, लेकिन हाँ, लेकिन हम्म,
एक लड़की दिशा रवि है, क्लाइमेट एक्टिविस्ट थी, उसको पकड़ के जेल ये लोग ले आए, उसके ऊपर सेडिशन का आरोप लगा दिया, मुंह की खानी पड़ी जब कोर्ट में दिल्ली पुलिस के पास कोई साक्ष्य नहीं आया,
हाँ, लेकिन सुप्रिया, ठीक है, ठीक है, मैंने आपकी बात मानी और ये सारे बच्चे जितने भी यहाँ बैठे हैं सब इस बात को विटनेस कर रहे हैं, मैंने मान लिया आपकी बात। सीबीआई पॉलिटिकल मास्टर्स के इशारे पर काम कर रही है, लेकिन 2013 में जब देश की सर्वोच्च अदालत सीबीआई को केज्ड पैरट कहती थी, तब कहा था सुप्रीम कोर्ट ने, तब तो आपकी सरकार थी।
इसीलिए चली गई, इसीलिए इनकी भी जाएगी।
<laughs>
दूसरों की गलतियों से सबक सीखना चाहिए। अगर हमने कुछ गलती की, अगर हमसे कुछ गलत हुआ, हमने उससे सबक सीख लिया है और हम ऐसा कभी नहीं करेंगे।
हम्म, हम्म, हाँ।
ये उस गलती को दस गुना दोहरा रहे हैं, इसलिए जनता इनको सबक सिखाएगी।
तो बस छोटा सा एक और सवाल सुप्रिया, क्योंकि आपने गलती की, आप 10 साल के लिए खारिज हो गए, अब उनकी गलती के एग्जामिनेशन का वक्त है, कितनी सीटें आपकी?
हमारी, मैं इंडिया ब्लॉक को अभी तीन सौ सीटों पे देख रही हूं और हमारी निरंतर बढ़ रही है। BJP का दो हफ्ते पहले तक आकलन इंटरनल भी उनका एक सौ अस्सी से दो सौ के बीच में था, अब एक सौ पचास से एक सौ अस्सी के बीच में चल रहा है।
जो rahul gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो खैर इंडिया ब्लॉक की 300 सीटें, ये सुप्रिया congress की फायर ब्रांड प्रवक्ता ये दावा कर रही हैं। और अब क्योंकि आज पहले चरण का चुनाव प्रचार थम जाएगा, 19 तारीख को पहले चरण की वोटिंग होनी और अब अगले तकरीबन ढाई महीने देश चुनाव में रहेगा। 4 जून को सबका, 4 जून का इंतजार सबको, प्रधानमंत्री ने कहा 4 जून 400 पार। फिलहाल इजाजत दीजिए।